बात कुछ ऐसी है कि ब्रिटेन पूरी दुनिया के इतियास में एक बहुत important country रहा है आप देखिए एक time ऐसा था जब ब्रिटेन ने almost one fourth of the world पे राज किया था तो बहुत जाहिर सी वात है कि इतनी बड़ी गर country है इतना important country है तो बहुत सारी लड़ाईयों में पड़ी होगी बहुत सारे wars में पड़ी होगी बट जब last time किसी ने ब्रिटेन में entry की थी successful invasion किया था और ब्रिटेन के राजा को तक्ता पलट कर दिया था वो एतिहासिक moment जो था उसको कहते हैं the glorious revolution कहानी शुरू होती है साल 1685 में ब्रिटेन में उस समय ब्रिटेन का राजा था चार्स दे सकेंड बट उसका कोई air नहीं था यानि उसका कोई वारिस नहीं था तो उसकी गद्दी मिल गई उसके भाई को जिसका नाम था James दे सकेंड पुराने जमाने में जब राजा राज करते थे तो ऐसा होना बहुत common था कि अगर वारिस नहीं है तो छोटे भाई को मिल जाएगा यह बहुत common था तो इसकी जब छोटे भाई को मिला उसमें एक problem थी क्या problem थी बात ये थी कि James the second थे Catholic देखें Christian धर्म के दो हिससे होते हैं वो थे Catholic तो बहुत साधारन सी बात है कि वो Catholics को support करते थे उन्होंने बहुत सरे ऐसे नए नियम लागू किये जिसमें Catholics को जाधा power मिली उन्होंने Catholics के लिए freedom और बढ़ाई और आर्मी में important जगहों पे Catholics को appoint करना शुरू किया यह सब कुछ देखके जो Protestant लोग थे उनको लग कर दे यानि Parliament को खतम कर दें और नहीं Parliament मिना है ऐसी Parliament जिसे राजा का बहुत असर हो जिसके जो पार्लीमेंफ राजा की बात माने यह बात अच्छी नहीं थी क्योंकि Parliament का का मोता है राजा के सारे actions को control करना अगर राजा अपनी मनमानी कर रहा है तो Parliament उसको सही रासा दिखायागा उसके actions को control करनी कुशिश करेगा बट अगर आप Parliament की dissolve कर दोगे तो obviously सारा power आपके हाथ में आ गया न तो Parliament dissolve करनी कुशिश कर रहा था और अपनी एक नई Parliament बना रहा था इसमें सारे important जो लोग रहेंगे पार्लिमेंट में वो राजा की बात मानेंगे इस बात से लोग और nervous हुए बट फिर भी कहानी चले जा रही थी क्योंकि लोगों को लग रहा था चलो कोई बात नहीं राजा तो है Catholic बट उसकी जो बेटी है Mary वो प्रोटेस्टेंट है तो कोई बात नहीं जब राजा जब उपर जाएंगे तो उनकी बेटी क्वीन बनेगी फिर उनके वारिज जो होंगे वो सब प्रोटेस्टेंट रहेंगे तो ये बराबर हो जाएगा सिर्फ Catholic का राज नहीं रहेगा बट फिर एक अचानक से एक न्यूज आई न्यूज ये थी कि राजा की जो दूसरी वाइव थी उसने एक बच्चे को जनम दिया और उस बच्चे के लिए एनाउंस कर दिया राजा ने कि वो उस बच्चे को Catholic की तरह बढ़ा करेगा उस एक लोग को लोगा अब तो चांस खतम अब तो कोई चांस ही नहीं प्रोटेस्टेंस का वापस पावर में आने का तो देखिए यहां पर लोगों की मन में तीन बातों को लेके बहुत बड़ा डर था पहला कि जो राजा था वो अपना पार्लिमेंट डिसॉल कर रहा था नया प लोगों को लगा अब तो बस खतम और फिर डिसाइड किया गया कि इसके लिए अब कुछ ना कुछ तो आक्शन लेना ही पड़ेगा तो साल 1688 में जो राजा के कुछ करीबी लोग थे उन्होंने क्या किया उन्होंने एक डच लीडर विलियम ओफ ओरेंज को एक लेटर तो राजा के करीबी लोगों ने ही विलियम ओफ ओरेंज एक बाहर के इंसान को नियोंप इस थे वह राजा की पुत्री मैरी के पती थे तो एक फ़रा से उन्होंने राजा के दमात को ही इन्वाइट किया कि आप यहाँ पे आके हमला करो पर इस सब में विलियम ओरेंज का पर्सनल इंट्रेस्ट क्या था वो क्यों चाते थे कि यहां पर हमला करें उसका पहला बहुत इंपोर्टेंट बहुत ही ओविस रीजन है कि अगर वहां पर हमला करेंगे और जीट जाएंगे तो वह राजा बन सकते हैं दूसरी बात विलियम ओफ उरेंज को फ्रांस से बहुत खुन रख थी उनकी फ्रांस से लड़ा होती रहती थी तो सोच रहते कि अगर वो इंगलेंड को जीत लेंगे तो वहां की फोर्सेस मिलके फिर वह फ्रांस पर हमला कर सकते हैं और फ्रांस को जीत सकते हैं वो बिटेन में पहुंचे 35,000 पॉजियों को लेके और उन्होंने अच्छली हमला नहीं किया उन्होंने ये कहा कि हम यहां पे आएंगे और वापस लोग और को रिस्टोर करेंगे और जो आपका जो राजा है जो तानाई से चला रहा है उसको हम अटा देंगे King James 2 को बता चल गया था कि यहां पे अब लड़ने का फाइदा नहीं है उनके अपने ही लोग उनको धोका दे रहे हैं और उनकी बेटी का पती ही उनसे गद्दी छिननी कोशिश कर रहा है उपर से तबीब दिख रहा है तो फिर उनको लगा कि आप तो उनकी जान को खतर हो सकत वो जाके वहां पे चुप गए और यहां पे अब बिटेन में विलियम ऑफ औरेंज जो थे उनको लोग मानने लगा कि अरे वाह इस इंसान ने आके बाहर से हम लोग की नईया पार लगा दी हम लोग को बचा लिया तो लोग उसको एकदम मसिया समझने लग गए और यह फा की कि अगर पार्लिमेंट नों पे रोक लगाएगा तो वो उस बात को एक्सेप्ट करेंगे उसके अलावा उन्होंने इस बात को वर्जित कर दिया कि अब यहां से आगे कोई भी राजा जो होगा ब्रीटेन का वह कैसलिक नियों सकता और उन्होंने सबसे इंपोर्टेंट जो की वो थी Declaration of Rights को साइन करना इसको आज हम Bill of Rights भी कहते हैं यह एक ऐसा लॉक्यमेंट था जिसने इंगलेंड की जितनी भी सरकार का जो सिस्टम था उसको पूरी तरह पलट कर रख दिया क्योंकि इसके पहले क्या हो रहा था कि अगर ब्रिटेन में कोई राजा बन रहा है तो उसका बेटा राजा बनेगा फिर उसका बेटा बनेगा ऐसे में जो प्रजा है उसके पास कोई भी पावर ही नहीं है और उनको कुछ राइट्स मिलेंगी उनके कुछ अधिकार होंगे और इसलिए सा कहते हैं कि Bill of Rights का जो sign होना था ये सिर्फ Britain के लिए नहीं पूरी दुनिया की history के लिए एक बहुत ही important event था क्योंकि ये पहली बार था जब normal monarchy से सरकार आ गई थी constitutional monarchy में ऐसी monarchy जिसमें लोगों के पास भी कुछ अधिकार है इस पूरे event को glorious revolution कहते हैं या कई बाद bloodless revolution भी कहते हैं बड completely sign ही है क्योंकि थोड़ा bloodshed भी हुआ था इस एक revolution के बाद और ये Bill of Rights की signing के बाद धीरे-धीरे monarchy राजा-राणियों का power कम-कम-कम होने लग गया और लोगों की power constitution की power उपर बढ़ने लगी और इसलिए आज भी देखिए बिटेन में Queen Elizabeth है बड उनकी जो power है वो parliament के power की कम-कम है सारे जो main facelay है वो वहां की parliament ही लेती है ये पूरी bloodless revolution की कहानी मुझे इसलिए बहुत दिर्चास्प लगती है क्योंकि एक ऐसा event था जब किसी बहावाले इंसान ने आके उनके देश में उनके system को ठीक करेकर रख दिया हम जब भी भी बहार के इंसान को सोचते हैं तो हमको लगता कि विलन ही होगा बढ़ कई बार बहार के इंसान का हमला उस देश के लिए सही सा भी तो सकता है जो कि इस event में प्रूव हुआ था अगर आपको history की ऐसी कहानी जाना अच्छा लगता है तो आप मेरे Instagram पेज फॉलो कर सकते हैं उसका link आपको screen पे मिल जाएगा अगर आपको यूड़ अच्छा लगा सिर्फ तभी मेरे चैनल जिग्यासियम को subscribe जरूर करें